आज हम QGIS पर shapefile की एरिया कैसे कैलकुलेट करें वो सीखते हैं, ठीक है। शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें shapefile को ऐड करना है, उसके लिए लेयर में जाना है और ऐड लेयर करना है। आ, क्योंकि shapefile है तो वेक्टर लेयर होगा, ऐड वेक्टर लेयर। फिर कौन सी लोकेशन है वहाँ जाना है। तो फ़िलहाल मैं इंडिया का मैप ले रहा हूँ, तो मैं इसे ओपन करता हूँ और ऐड करता हूँ, ठीक है। अभी तो ये रहा मेरा shapefile, और मैं चाहता हूँ कि मैं हर एक स्टेट का एरिया कैलकुलेट करूँ। जैसे कि हम जब मैं इसकी एट्रीब्यूट टेबल चेक करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पर स्टेट का नेम है और उस स्टेट की पॉपुलेशन है, ठीक है। अब मैं क्या चाहता हूँ कि ईच स्टेट, ये पॉली, ये जो पॉलीगॉन है उनकी एरिया क्या है, ठीक है, तो वो हम कैलकुलेट करेंगे। अब एरिया कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा कि आ, इस shapefile की प्रोजेक्शन को चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं राइट क्लिक करता हूँ और प्रॉपर्टीज में जाता हूँ, तो आप यहाँ देख सकते हो कोऑर्डिनेट रेफरेंस सिस्टम पर कि नेम जो लिखा है वो E P S C four three two six W G S eighty four. तो ये क्या है कि ये एक कोऑर्डिनेट रेफरेंस सिस्टम है, ठीक है। और आ, हमें ये एरिया कैलकुलेट करना है तो इसे रिप्रोजेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। इसे हमें यू टी एम पर लाना पड़ेगा, ठीक है। उसके लिए प्रोजेक्शन करना पड़ेगा, बहुत ही आसान है। उसके लिए आप वेक्टर पे जाओ और डाटा मैनेजमेंट टूल पे जाओ और देर रिप्रोजेक्ट लेयर वहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। अब हमारी इनपुट लेयर यही होगा, ठीक है, एडमिन टू। और टारगेट सी आर एस, हमारा टारगेट सी आर एस क्या है, तो आप इस अर्थ आइकन पर क्लिक कर सकते हैं, सिलेक्ट सी आर एस और E P S C three two six four five आप सेलेक्ट करो। ये यू टी एम है क्योंकि हमें यू टी एम में कन्वर्ट करना है, U T M forty five N के लिए है, ठीक है। तो मैं इसे रन करता हूँ तो ये रिप्रोजेक्ट हो चुका है, ठीक है। अब हमारा काम इस रिप्रोजेक्टेड shapefile से होगा, ठीक है। अब राइट क्लिक करें और ओपन एट्रीब्यूट टेबल। अब हमें क्या चाहिए, एक नया फील्ड चाहिए। उसके लिए हम क्या करें, यहाँ पर एक ओपन फील्ड कैलकुलेटर है, ठीक है, वहाँ पर क्लिक करेंगे तो हम एक नया फील्ड बनाने जा रहे हैं। तो आप यहाँ दो चीज़ यहाँ देखिए कि एक अपडेट एग्जिस्टिंग फील्ड है और क्रिएट न्यू फील्ड है, क्योंकि हम एक नए फील्ड बना रहे हैं, एरिया फील्ड, ठीक है। यहाँ पर स्टेट नेम है, पॉपुलेशन में एक एरिया फील्ड बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए क्या करना होगा, आउटपुट फील्ड में मैं क्या करता हूँ, एरिया कर देता हूँ, ठीक है। तो अब फील्ड टाइप कैसा रहेगा, मतलब अब एरिया तो होल नंबर नहीं हो सकता, ठीक है, वो तो डेसिमल नंबर होगा और रियल होगा, ठीक है। तो मैं इस कर देता हूँ। फील्ड स्ट्रेंथ मतलब टेन लेंथ है, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं। प्रिसीजन में टू रख लेता हूँ, ज़्यादा नहीं चाहिए। अब ये जो हमारा एक्सप्रेशन का ये एडिटर जहाँ पर है, हमें यहाँ क्या करना है, आ, हमें एरिया चाहिए। तो एरिया के लिए आप यहाँ पर ज्योमेट्री को एक्सपांड करो और देखिए बहुत सारे फंक्शंस हैं। अभी हमें एरिया चाहिए तो मैं क्या करता हूँ, ये डबल क्लिक कर डॉलर एरिया डबल क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। अब ये डॉलर एरिया आप करोगे तो यहाँ प्रीव्यू पे देख सकते हो एक कोई नंबर आया, बहुत लंबा बड़ा नंबर आया है, ठीक है। अब ये यूटीएम पर रिप्रेजेंट है तो जो भी इसका यूनिट होगा वो मीटर स्क्वायर में होगा, तो इसे स्क्वायर किलोमीटर में लगेंगे, इसे स्क्वायर किलोमीटर पर कन्वर्ट करेंगे तो अच्छा दिखेगा, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना है, मीटर स्क्वायर है, मैं इसे into ten raise to the power minus six कर देता हूँ। तो अब यहाँ पर देखिए कि हाँ थोड़ा सा बेटर व्यू दिख रहा है, ठीक है। तो ओके कर देता हूँ मैं। अब देखिए कि हर स्टेट का एरिया आपके पास आ चुका है, ठीक है। तो ऐसे आप पॉलीगन की एरिया कैलकुलेट कर सकते हो QGIS पर।